जय हिंद दोस्तों, बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो में। आइए इस वीडियो में सॉल्व करेंगे कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन निकालना, सह संबंध गुणांक निकालना किस मेथड से। दोस्तों आज हम यहाँ पे सॉल्व करने वाले हैं Karl Pearson मेथड से। और ये जो सवाल है अवध यूनिवर्सिटी बीएड सेकेंड ईयर के 2023 में पूछा गया सवाल है। तो आइए इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। इस तरीके से आप एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी सॉल्व कर लेंगे और साथ ही साथ एक मेथड समझ जाएंगे कि Karl Pearson मेथड से कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन यानी कि सह संबंध गुणांक कैसे ज्ञात करते हैं। तो बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं इस वीडियो को। देखिए, उससे पहले आप एक चीज़ समझ जाइए कि अगर आपको कैलकुलेट करना है Karl Pearson मेथड से कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन तो इसके कई मेथड्स हैं। आप एक्चुअल मीन मेथड या डायरेक्ट मेथड या फिर शॉर्ट कम मेथड या फिर जिसे हम अज्यूम्ड मीन मेथड या इनडायरेक्ट मेथड भी कहते हैं, ये एक और मेथड है। दूसरा दोस्तों स्टेप डेविएशन मेथड भी है। तो हम ये Karl Pearson मेथड का ही जो फर्स्ट मेथड है एक्चुअल मीन मेथड, जो सबसे एक्चुअल होता है, सबसे सटीक होता है, उसे हम यूज़ करेंगे और उससे हम यहाँ से सॉल्व करेंगे। तो देखिए, आपको ये फॉर्मूला याद कर लेना। अगर आपको ये फॉर्मूला याद हो गया तो बहुत ही आसानी से आप इस मेथड से सॉल्व कर सकते हैं एक्चुअल मीन मेथड से। अब जब एक्चुअल मीन मेथड है तो सबसे पहले आपको एक माध्य यानी कि मीन निकालना पड़ेगा, एवरेज निकालना पड़ेगा, जो कि बहुत ही आसान है, बिल्कुल उसमें घबराना नहीं है। बस इस फॉर्मूले को याद रखिए। फॉर्मूला क्या है दोस्तों? फॉर्मूला हमारे पास है R is equals to sigma यानी कि सब sum of x minus x bar. अब यहाँ पे आपको लगेगा एक्स बार क्या है, मैं अभी आपको बताऊंगा। Y minus y bar, x minus x bar, y minus y bar का होल स्क्वायर। ठीक है, अब आइए उससे पहले हम सबसे पहले आ जाते हैं अपने क्वेश्चंस पे। तो कुछ इस तरीके का क्वेश्चंस पेपर था हमारे यार, और दिया गया था एक्स और वाई दिया गया था। एक्स में value three four six seven ten nine eleven fourteen fifteen sixteen इस तरीके से आपको दिया गया था। और सवाल आपसे कहा था कि calculate Karl Pearson coefficient of correlation between X and Y, X और वाई के मध्य Karl Pearson का सह संबंध गुणांक ज्ञात करिए। तो इस तरीके से सवाल दिया गया था। तो बिना किसी देरी के हमने सबसे पहले क्या किया, हमने सबसे पहले दोस्तों जो एक्स और वाई हमें दिया गया था इस तरीके से टेबल बना के हमने यहाँ पे इसको यहाँ पे एज इट इज़ उतार लिया। ठीक है, अब यहाँ पे एज इट इज़ हमने उतार लिया। एक्स की जगह पे three four six seven ten nine eleven fourteen fifteen sixteen इस तरीके से हमने इसको उतार लिया। अब हम क्या करेंगे, अब हम देखेंगे अपने फॉर्मूले को। अगर आप फॉर्मूला ध्यान से देखेंगे x माइनस एक्स बार, और आपको पता है एक्स बार क्या है, द मीन ऑफ एक्स। अब इस एक्स का मीन यानी कि माध्य यानी कि एवरेज निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे, आपको पता होगा कि मीन निकालने के लिए हम क्या करते हैं, सभी की वैल्यूज़ को जोड़ देंगे, three plus four plus six plus seven plus ten, ठीक है, और डिवाइडेड बाई कितने नंबर हैं, एक दो तीन चार पाँच, पाँच नंबर हैं, तो आप जोड़ देंगे। इस तरीके से इसका मीन निकल जाएगा। तो अगर आप जोड़ेंगे चार और तीन सात, सात सात चौदह, चौदह छब्बीस दस तीस, और थर्टी अपॉन फाइव करेंगे तो आपका यहाँ पे आ जाएगा सिक्स। यानी कि सिंपल सी बात है दोस्तों, आपका यहाँ पे एक्स बार निकल कर आ गया। एक्स का जो मीन निकालना है एक्स बार, वो आपका निकल के आ गया कितना, सिक्स निकल के आ गया। कोई समस्या, कोई समस्या। सिमिलरली आप वाई बार निकाल लीजिए। तो अगर आप वाई बार निकालेंगे यहाँ पे, तो आइए यहीं ऐड कर लेते हैं, नौ एक दस चार चौदह पाँच उन्नीस छः पच्चीस के पाँच कैरी दो, दो एक तीन चार पाँच छः सिक्सटी फाइव, और टोटल हमारे पास पाँच है, तेरह पाँच पैंसठ, तेरह पचे पैंसठ, यानी कि वाई बार हमारा कितना आ गया, थर्टीन आ गया। अब हमने एक्स बार निकाल लिया और वाई बार निकाल लिया। बहुत ही आसान दोस्तों, बहुत ही आसान। एक्स बार और वाई बार क्या है, नथिंग बट एवरेज कह लीजिए या मीन कह लीजिए, वही हमारा एक्स बार और वाई बार है। यहाँ तक आपने निकाल लिया। अब हम देखेंगे एक्स माइनस एक्स बार और वाई माइनस वाई बार पूछा है, ठीक है, और दोनों का मल्टीप्लाई, तो x minus x minus x bar, ये एक्स की वैल्यू है और एक्स माइनस एक्स बार हम यहाँ पे निकाल लेते हैं। एक्स कितना है भाई, तीन है और एक्स बार कितना छः है, तो थ्री माइनस सिक्स करेंगे तो आपका माइनस थ्री आ जाएगा। फोर माइनस एक्स बार कितना है भाई, सिक्स। आपको समझ आ रहा है मैं क्या कर रहा हूँ, ये एक्स माइनस एक्स बार कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे आपको एक्स माइनस एक्स बार लिख रहा हूँ। एक्स की वैल्यू फोर है और एक्स बार की वैल्यू कितनी है, माइनस सिक्स है, तो आप करेंगे minus two. Similarly six minus six करेंगे जीरो, सेवन माइनस सिक्स करेंगे वन, टेन माइनस सिक्स करेंगे फोर। समझ आ गया ये क्या है, x minus x bar. Similarly आपको वाई माइनस वाई बार यहाँ पे निकाल लेना है, तो वाई बार कितना आया, थर्टीन आया। नाइन माइनस थर्टीन करेंगे तो कितना आ जाएगा, minus four. Eleven minus thirteen करेंगे कितना आ जाएगा, minus two. Fourteen minus thirteen करेंगे कितना आ जाएगा, वन। फिफ्टीन माइनस थर्टीन करेंगे कितना आ जाएगा, टू। सिक्सटीन माइनस थर्टीन करेंगे कितना आ जाएगा, थ्री। देखिए कई बार क्या होता है, वीडियो बनाने के चक्कर में जल्दीबाजी में कैलकुलेशन थोड़ी सी इधर उधर हो जाती है, तो उसमें that's not a big matter. Process आपको समय आपको ध्यान में रखना है। समझ में आ गया भाई। हमने क्या किया, सबसे पहले हमने एक्स बार निकाला, वाई बार निकाला, एक्स माइनस एक्स बार और वाई माइनस वाई बार हमने लिख लिया। इतना ही हमने बस किया है और कुछ नहीं किया। बात समझ में आ गई? अगर यहाँ तक समझ में आ गई तो आपका हंड्रेड परसेंट नहीं एटी परसेंट आपका क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अब आपको देखिए निकालना क्या है दोस्तों, x minus x bar into y minus y bar. तो अगर हम इन दोनों को इंटू करा दें तो हमारा ऊपर वाला निकल के आ जाएगा। तो माइनस थ्री और माइनस फोर का मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस का ट्वेल्व आ जाएगा। सिमिलरली इन दोनों का मल्टीप्लाई कराएंगे तो कितना आ जाएगा, फोर आ जाएगा, इनका जीरो आ जाएगा, इनका टू आ जाएगा, इनका ट्वेल्व आ जाएगा। अब समीशन निकाल लीजिए, क्योंकि सबका सम निकालना है तो इन सबको आपस में जोड़ लीजिए। अगर इन सबको आपस में जोड़ लेते हैं तो आपका यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट बहुत ही ज़्यादा क्लियर हो जाता है। तो आप देखेंगे ट्वेल्व और ट्वेल्व फोर्टीन, फोर्टीन और फोर एटीन और एटीन और टू एटीन और बारह बारह चौबीस, चौबीस और अट्ठाईस, अट्ठाईस दो तीस, यहीं पे गड़बड़ हो जाती है, ठीक है। तो आपने थर्टी यहाँ का समीशन निकाल लिया, करेक्ट। तो आपका एक और यहाँ पे कैलकुलेशन निकल के जो आया है मैं यहाँ पे नोट कर लेता हूँ। सबसे पहले तो हमारा एक्स बार आया था सिक्स, वाई बार आया था थर्टीन। अब हम ये पूरा हमने निकाल लिया, summation of x minus x bar into y minus y bar, ये हमारा कितना आ गया दोस्तों, थर्टी आ गया। कोई समस्या? कोई समस्या नहीं। आपको समझ में आया ना? आपने क्या किया, x, x minus x bar को वाई माइनस वाई बार को आपस में मल्टीप्लाई करा दिया और समीशन का मतलब इन सबको आपस में जोड़ लिया। तो जोड़ने के बाद आपकी वैल्यू कितनी आई दोस्तों, जोड़ने के बाद आपकी वैल्यू आई थर्टीन। बस एक का काम खत्म। अब आइए नीचे चलते हैं। नीचे देखेंगे आप एक्स माइनस एक्स बार का होल स्क्वायर पूछा है, ठीक है, एक्स माइनस एक्स बार का होल स्क्वायर पूछा है, तो आइए ज़रा वो भी हम देख लेते हैं। एक्स माइनस एक्स बार का होल स्क्वायर पूछा है, तो आइए ज़रा हम वो भी देख लेते हैं। थोड़ा सा ये जो अननेसेसरी चीज़ें हैं उसको हम हटा देते हैं, ठीक है। चलिए x minus x bar का whole square, x minus x bar का होल स्क्वायर, ये वाला देखिए ध्यान से, इसको देखिए ध्यान से, ठीक है, एक्स माइनस एक्स बार का होल स्क्वायर। अब आइए एक्स माइनस एक्स बार, ये है हमारा एक्स माइनस, अब इसका होल स्क्वायर यानी कि इसका हम होल स्क्वायर निकाल लेते हैं। माइनस थ्री का स्क्वायर करेंगे नाइन, माइनस टू का स्क्वायर करेंगे फोर, जीरो का स्क्वायर जीरो, वन का स्क्वायर वन और फोर का स्क्वायर करेंगे sixteen. Similarly y minus y का होल स्क्वायर कर लेते हैं। अब इसको कर लीजिए स्क्वायर, फोर का स्क्वायर करेंगे सिक्सटीन, माइनस टू का स्क्वायर करेंगे तो फोर, वन का करेंगे वन, टू का करेंगे फोर और थ्री का करेंगे नाइन। अब इसको भी समीशन पूछा है दोस्तों, यहाँ भी समीशन पूछा है तो हम इसको जोड़ लेते हैं। अब अगर आप इसको जोड़ने चलेंगे तो ये कितना हो जाएगा, सोलह एक सत्रह, सत्रह और चार इक्कीस और इक्कीस और नौ तीस, यहाँ भी कितनी वैल्यू हो गई थर्टी। अब इसको भी जोड़ लीजिए दोस्तों, नौ चार तेरह, एक चौदह, चौदह चार अट्ठारह, अट्ठारह और छः चौबीस और दस thirty four, I think thirty four आया। एक बार और कैलकुलेशन कर लेता हूँ, छः चार दस एक ग्यारह, ग्यारह चार पंद्रह और पंद्रह पाँच बीस चार चौबीस के चार कैरी दो, thirty four exactly thirty four यहाँ तक सही है। अब आपको एक और दो वैल्यू निकल के आ गया, तो summation of x minus x bar का whole square, x minus x bar का होल स्क्वायर आपका कितना आया दोस्तों, एक्स माइनस एक्स बार का whole square, summation of x minus x bar का होल स्क्वायर आपका कितना आया, आप देखेंगे थर्टी आया है। कहाँ आया दिखा देता हूँ, ये रहा आपका थर्टी, ये आपका थर्टी आया, करेक्ट, ये वाली वैल्यू थर्टी आया। दूसरा दोस्तों x y minus y bar का होल स्क्वायर का सम कितना आया है, तो वो थर्टी फोर आया है, वो भी यहाँ पे नोट कर लीजिए। Y minus y bar, summation of y minus y bar का होल स्क्वायर कितना आया, थर्टी फोर आया। अब यहाँ पे आपका सारा निकल गया आ गया। अब क्या करते हैं, r is equals to coefficient of correlation में वैल्यू पुट कर दीजिए। ऊपर का आप देखेंगे summation of x minus x bar into y minus y bar, this is nothing but thirty, ठीक है। अंडर रूट, अंडर रूट कितना है भाई, एक्स माइनस एक्स बार का whole square, where is the x minus x bar का whole square, this is called thirty into under root summation of y minus y bar equal to how much, thirty four. बस यही है, कुछ नहीं है भाई, आपको क्या कर देना है, बस यहाँ पे कैलकुलेशन कर देना है। अब कैलकुलेशन में थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ पे थर्टी ऊपर तो आपने आसानी से लिख लीजिए। अब अंडर रूट थर्टी का वैल्यू, एग्जैक्ट वैल्यू आप तो कैलकुलेटर से ही निकाल सकते हैं, मगर यहाँ पे एग्जैक्ट जाने की जरूरत नहीं। अब देखिएगा आप थर्टी है, ठीक है, थर्टी है, तो अगर पच्चीस होता दोस्तों तो पाँच होता, पाँच का स्क्वायर होता, और वहीं थर्टी सिक्स होता तो थर्टी सिक्स होता तो छः, यानी कि जो भी हमारी वैल्यू आएगी वो पाँच और छः के बीच में आएगी, और पाँच और छः के बीच में यानी कि पच्चीस से ज़्यादा है और थर्टी सिक्स से कम है, तो ऑलमोस्ट आप थोड़ा बहुत भी लिख सकते हैं, तो यहाँ पे फाइव पॉइंट आप फोर लिख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि आप देखेंगे आधे से भी थोड़ा सा कम है। सिमिलरली अंडर रूट थर्टी फोर की बात करें, अंडर रूट थर्टी फोर की बात करें तो अगर थर्टी सिक्स रहता अंडर रूट तो हम इसको सिक्स लिख देते हैं, लेकिन ये क्या है थर्टी सिक्स से थोड़ा सा कम है, थोड़ा सा कम है, तो आप अप्रॉक्स अगर जाएंगे तो आप यहाँ पे फाइव पॉइंट एट भी लिख सकते हैं। बाकी अगर आपको इसको एग्जैक्ट निकालना है तो आप एग्जैक्ट भी निकाल सकते हैं फाइव पॉइंट, अगर आपको सर फाइव पॉइंट सेवन लिख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं, फाइव पॉइंट सेवन लिख लीजिए, फाइव पॉइंट नाइन लिख लीजिए। मैं आपको बताना ये चाहता हूँ कि जब हम कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन निकालते हैं तो हम पता है क्या निकालते हैं, हम अभी आपको बताता हूँ। अगर आप इसको सॉल्व करेंगे दोस्तों थर्टी अपॉन में अगर आप इसको मल्टीप्लाई करा के इसको सॉल्व करेंगे तो ये जो वैल्यू आएगी आपकी, वैल्यू आएगी वो अप्रॉक्स आएगी zero point zero point nine dot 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 कुछ भी आएगा जीरो पॉइंट। मैं आपको बस ये बताना चाहता हूँ कि जब आप कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन निकालते हैं, जीरो पॉइंट नाइन एट आएगी अप्रॉक्स। जब आप कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन निकालते हैं तो आपकी वैल्यू दोस्तों, आपकी वैल्यू माइनस वन और प्लस वन के बीच में आनी चाहिए। माइनस वन और प्लस वन, अगर माइनस वन और प्लस वन के बीच में आती है तो कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन बिल्कुल सही है, और अगर आप थोड़ा बहुत भी पॉइंट का इधर उधर करेंगे तो मसला नहीं होगा, ऑलमोस्ट इन्हीं के बीच में आएगा। समझ में आ रही बात? तो ऑलमोस्ट इन्हीं के बीच में आएगा। तो एग्जैक्ट आंसर की ज़रूरत नहीं, बस आपको ये देखना होता है कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन में कि जो रिलेशन है एक दूसरे का वो पॉजिटिव है कि नेगेटिव है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखेंगे पॉजिटिव रिलेशन आया है, तो इन दोनों के बीच में क्या है भाई, एक सकारात्मक सहसंबंध है, पॉजिटिव रिलेशन है और एक स्ट्रॉन्ग है दोस्तों। पॉइंट देखिए, मैंने आपको कहा ना माइनस वन से ज़्यादा और प्लस वन से कम होना चाहिए, ठीक है, प्लस वन से कम हो। अब देखोगे आप ना जीरो पॉइंट नाइन एट मतलब ऑलमोस्ट वेरी स्ट्रॉन्ग रिलेशन है, प्लस वन के बहुत करीब है, तो एक स्ट्रॉन्ग रिलेशन है। अब आप कहोगे सर एग्जैक्ट आप वैल्यू नहीं लिखे यहाँ पे, तो आपको एग्जैक्ट वैल्यू लिखने की भी ज़रूरत नहीं है, आप अप्रॉक्स भी लिख सकते हैं, उसमें कोई समस्या, कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। समझ में आ रही बात मैं क्या? तो यहाँ भी आर की वैल्यू आप निकालेंगे तो प्लस में आएगा जीरो, प्लस में तो आएगा ही क्योंकि ऑलरेडी प्लस है, zero point nine eight, zero point nine eight आया, जीरो पॉइंट नाइन सेवन आया, जीरो पॉइंट नाइन सिक्स आया, ठीक है, या फिर जीरो पॉइंट एट नाइन भी आए, कोई दिक्कत नहीं। ये क्या है दोस्तों, प्लस वन के बहुत करीब है और एक पॉजिटिव रिलेशन दिखाता है, तो यही हमको फाइंड आउट करना है कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन में। बात समझ में आ गई, कोई दिक्कत नहीं। अब आइए अब आइए एक बार फिर से हम इसको रिवीजन कर लेते हैं और एक बार फिर से मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। फिर देखिए, पहली बात को आप जब कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन निकालते हैं तो आप क्या निकालते हैं, आप देखते हैं दोस्तों कि इन दोनों के बीच में कैसा रिलेशन है, strong relation, strong positive relation है या वीक पॉजिटिव रिलेशन है। अब आपको कि वीक पॉजिटिव अगर जीरो के पास में रहेगा, जीरो के आसपास लाइक जीरो पॉइंट वन या जीरो पॉइंट फाइव या वन पॉइंट फाइव, मतलब फोर से कम रहेगा तो आप एक दिखाओगे कि वीक पॉजिटिव रिलेशन है। और वहीं अगर माइनस में जाएगा दोस्तों, minus three point five, minus four sorry four five तो जा ही नहीं सकता, sorry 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 four five तो जा ही नहीं सकता। हमेशा क्या होगा दोस्तों, वन माइनस वन से ज़्यादा और, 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 और प्लस वन से कम रहेगा। तो या तो जीरो पॉइंट एट होगा, जीरो पॉइंट सेवन होगा, जीरो पॉइंट नाइन होगा, मैक्सिमम टू मैक्सिमम वन हो सकता है, वन से ज़्यादा नहीं हो सकता। समझ में आ गई बात? तो ये आपका कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन है। तो आपको ये दिखाना होता है कि ये पॉजिटिव सहसंबंध है, पॉजिटिव रिलेशन है या नेगेटिव रिलेशन है। तो आपका यहाँ पे क्या निकल के आया, पॉजिटिव रिलेशन आया, ठीक है, कोई समस्या, कोई दिक्कत नहीं। सबसे पहले आपने क्या करना है दोस्तों, ये फॉर्मूला को देख लेना है। अब जैसे ही आप इस फॉर्मूले को देख लेंगे, इस फॉर्मूले की जो जो भी आपको यहाँ पे रिक्वायरमेंट है उसी हिसाब से आप कॉलम बनाते हुए चलेंगे और उसी हिसाब से आप निकालते हुए चलेंगे। सबसे पहला जो आपको काम करना है दोस्तों, मैं आइए सबको हटा देता हूँ, इन सबको हटा देता हूँ। यहाँ पे आपका इसका कोई काम नहीं है। अब आप सबको हटा के आप क्या करेंगे मैं आपको बता देता हूँ। देखिए सबसे पहला आपको क्या काम करना है, कुछ नहीं, आपको सबसे पहले फॉर्मूला देखना है। फॉर्मूले में आपको x माइनस एक्स बार चाहिए, x माइनस एक बार एक्स बार चाहिए। तो एक्स बार का मतलब आप इसका मीन निकालेंगे, मीन निकाल लिया आपने इसका, sum of all the elements and the number of elements. Similarly आप वाई बार निकालेंगे, वाई बार आपने निकाले। अब आप चूंकि दिया है एक्स माइनस एक्स बार, तो आप एक्स माइनस एक्स बार निकालेंगे, वाई माइनस वाई बार निकालेंगे। अब इन दोनों का मल्टीप्लाई है, उसका बाद सम है, तो इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई करा के यहाँ लिख देंगे और आपस में जोड़ लेंगे। आपका ये ऊपर वाला कंप्लीट यहाँ से निकल के आ गया, ठीक है, कोई बात नहीं, बहुत अच्छा, ये तो बहुत आसान हो गया। अब आइए नीचे की तरफ, x माइनस एक्स बार का होल स्क्वायर, अब इसका आपने होल स्क्वायर निकाल दिया। Similarly y minus y bar का इसका होल स्क्वायर निकाल दिया। अब इन दोनों को आपस में जोड़ लिया, दोनों को आपस में जोड़ लिया, ठीक है। बस इसी तरह से निकाल के आप यहाँ पे फॉर्मूले में रख देंगे और आपका सवाल सॉल्व हो जाएगा, कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन निकल कर आ जाएगा। अगर कोई सुविधा हो, असुविधा हो, समझ ना आया हो, कोई दिक्कत हो, परेशानी हो, आप बेझिझक हमसे कमेंट में पूछ सकते हैं, मगर मैं आशा करता हूँ कि ये आपको समझ में आ गया होगा। कैसी लगे वीडियो कमेंट में आप हमें जानकारी दे सकते हैं। पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा, नहीं जुड़े सब्सक्राइब करके जुड़ जाइएगा। इस तरीके के सवाल आपसे अक्सर आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। इस बार तो Karl Pearson का नाम दे के पूछ दिया, जनरली कभी कभी कहता है कि सहसंबंध गुणांक की गणना करिए, तो जैसे ही आप पूछते हैं आप आराम से लिख सकते हैं। बाकी एक और मेथड होता है रैंक डिफरेंशिएट मेथड, उसको भी हम कर लेंगे। जितने भी प्रीवियस क्वेश्चन में कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन पूछे गए हैं मैं आपको करा दूंगा, उसके लिए आप निश्चिंत रहिए। बस आपको क्या करना है, चैनल से जुड़े रहना है, सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़े रहिए। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दीजिए, कमेंट में राय प्रतिक्रिया देना ना भूलें। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक आप खूब ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, जय भारत।